ये जो महाअघाड़ी है ना, इस पर महा अटैक किया जा रहा है। किसकी तरफ से किया जा रहा है? बीजेपी की तरफ से किया जा रहा है। और कैसे किया जा रहा है मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। अलग अलग हिंदुत्व के मुद्दे थे, उस पर कैसे महाअघाड़ी और खासकर shivsena, जिसके जो संस्थापक थे वो सिर्फ और सिर्फ इसी नाम से पहचाने जाते थे कि वो सबसे बड़े हिंदुत्व के पैरोकार हैं। अब 2019 में देखिए नवंबर में क्या हुआ, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जो ये महाअघाड़ी का आया था उसमें सेक्युलर शब्द के इस्तेमाल पर खूब बवाल हुआ था। फिर फरवरी 2020 में क्या हुआ, विधानसभा में सावरकर के सम्मान में प्रस्ताव पेश नहीं होने पर shivsena पर सवाल उठे। फिर अप्रैल 2020 में पालघर में पीट पीट कर दो साधुओं की हत्या हो गई थी, उसके बाद भी shivsena पर सवाल उठे थे कि ये कैसा हिंदुत्व है कि चुप बैठे हुए हो। अक्टूबर 2020 में लॉकडाउन में मंदिरों को नहीं खोलने पर भी सवाल उठाए गए। 2020 दिसंबर में आइए, shivsena के एक नेता ने अजान प्रतियोगिता की मांग कर डाली थी और फिर उसके बाद जगहसाई इस बात को लेकर हुई थी कि क्या बदल गए हैं uddhav thackeray. दिसंबर 2020 में shivsena के एक नेता है पांडुरंग सकपाल, उन्होंने अजान की ये प्रतियोगिता जो है उसकी मांग की थी। अप्रैल 2022 में देखिए matoshree के बाहर hanuman chalisa के पाठ पर भी आज की तारीख में हंगामा उठ खड़ा हुआ है। और uddhav thackeray क्या कहते हैं? uddhav thackeray ये कहते हैं कि हमें धमकाने की ज़रूरत नहीं है, हमें पता है इस धमकी को पिघालना कैसे है, क्योंकि हम उस पार्टी से आते हैं जिसके संस्थापक बाल ठाकरे हैं।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।